अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है ribosomes. Ribosomes भी हमारे पास यूकैरियोटिक ऑर्गेनल है। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले हम अपने आ, मैं बताती चलूँ कि आप मेरे channel daily dose of education को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके और वीडियोस को सिलेक्ट करें ताकि आपको नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज का हमारा टॉपिक है ribosomes. Ribosomes हमारे पास यूकैरियोटिक ऑर्गेनल है। जिस तरह हम सीक्वेंशियल वे में चल रहे हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनल्स को स्टडी कर रहे हैं, तो ये भी उनमें से एक है। आज हमने इसकी डायग्राम को देखना है और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करना है। तो इसके इंट्रोडक्शन में सबसे पहले तो ये बात बताते चलूँ कि सबसे जो फर्स्ट इसको जो है आइसोलेट किया गया था या स्टडी किया गया था वो बाय the scientist पैलेडे इस चीज़ को स्टडी किया गया था। उसी ने ही ribosomes को जो है वो आइडेंटिफाई किया था और रिकग्नाइज़ किया था इन the cell. और 1955 जो है उस उस ईयर में जो है इसे स्टडी किया गया था ribosomes को। Ribosomes के बारे में ये भी बात है कि ये हमारे पास मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल भी हैं और नॉन मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल भी हैं और इसी वजह से ये प्रोकैरियोटिक सेल्स में भी पाए जाते हैं। तो इनकी भी डिफरेंट टाइप्स आ जाती हैं। फ़िलहाल हम यूकैरियोटिक ribosomes की बात कर रहे हैं। तो ये हमारे पास अपीयरेंस में इनकी टाइनी ग्रेनुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, ग्रेन्यूल्स की फॉर्म में हमारे पास ये प्रेजेंट होते हैं इन सेल। अब ये सेल में प्रेजेंट होते हैं इन टू फॉर्म्स, या तो ये फ्रीली डिस्पर्स्ड होते हैं इन साइटोप्लाज्म, एक तो ये इस फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, ये हमारे पास फर्स्ट फॉर्म आ गई, या ये हमारे पास अटैच होते हैं विद रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर, और इस चीज़ को हम बहुत डिटेल से स्टडी करके आ चुके हैं। अगर हम इसकी कॉम्पोजिशन की बात की जाए कि ribosomes are composed of what, तो वो equal number of ribosomal RNA और प्रोटीन्स, इनके इक्वल नंबर्स को uh, मिलाकर हमारे पास ribosomes बनता है। मीन्स इनकी कॉम्पोजिशन ये है। और उसी के साथ साथ इनको राइबोन्यूक्लियो पार्ट प्रोटीन पार्टिकल्स भी कहा जाता है। और आरएनए पर प्रेजेंट राइबोसोम ribosomes को जो है जो अटैच होते हैं, जो आरएनए के साथ प्रेजेंट होते हैं, उन्हें कहा जाता है राइबोसोमल आरएनए। उसी के साथ साथ हमारे पास ये पॉइंट भी क्लियर हुआ। हमारे पास जो है ribosomes कहाँ असेंबल्ड होते हैं, कहाँ पर उनका जो है वो सारा प्रोसेस होता है, उनकी इनिशिएशन कहाँ होती है, तो वो होती है न्यूक्लियस के न्यूक्लियोलस में, जो कि एक हमारे पास स्टेन जो है वो डार्क स्टेन है एक न्यूक्लियस में मौजूद, वो न्यूक्लियोलस कहलाता है। वहाँ पर ribosomes जो है वो असेंबल्ड होते हैं, या फैक्ट्री भी कहा जाता है राइबोसोम की न्यूक्लियोलस को। और वहाँ से वो जो है वो सिंथेसाइज होकर ट्रांसपोर्ट होते हैं साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में मौजूद पोर्स के थ्रू।
तो ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली। अब हमने देखा कि ribosomes का जो है वो फैक्ट्री न्यूक्लियोलस है, लेकिन हमारे पर ribosomes जो है वो भी किसी की फैक्ट्री है, यानी कि रिस्पॉन्सिबल है for the synthesis of protein, इसीलिए इसको फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस भी कहा जाता है। और ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है जो कि पूछा जा सकता है कि ribosomes की फैक्ट्री कौन सी है, तो हमने बताना है न्यूक्लियोलस, और हमारे पास प्रोटीन की सिंथेसिस की फैक्ट्री है ribosomes. अब हम जो है वो डायग्राम को देखते हैं और उससे हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लिए हैं ribosomes के मुतालिक। और इसके हमारे पास जो है टू सब यूनिट्स भी होते हैं यूकैरियोटिक ribosomes के, एक हमारे पास लार्जर सब यूनिट होता है, एक स्मॉलर। तो ये सारी बातें तो थीं, ये हमारे पास ribosomes के मेन जो है बेसिक इंट्रो था। अब हम डायग्रामेटिकली इसको देखते हैं, इसके प्रोसीजर को कि जिसके थ्रू ये प्रोटीन की सिंथेसिस करता है। तो ये हमारे पास की जो रेड मार्कर से मैंने लाइन ड्रॉ की है, ये हमारे पास मैसेंजर आरएनए है। मैसेंजर आरएनए का ये फाइव प्राइम एंड है और ये थ्री प्राइम एंड है। मैसेंजर आरएनए जो है वो हमारे न्यूक्लियस से जो है वो होता हुआ साइटोप्लाज्म में आया है। साइटोप्लाज्म में मौजूद ribosomes के पास, ताकि प्रोटीन की सिंथेसिस की जा सके, ताकि उसके ऊपर मौजूद जो इन्फॉर्मेशन है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन, उसको रीड किया जा सके और उस इन्फॉर्मेशन को रीड करके प्रोटीन्स की सिंथेसिस की जा सके। और ये सारा प्रोसेस हो रहा है साइटोप्लाज्म में, और क्योंकि साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है ribosomes डिस्पर्स्ड हुए हैं फ्रीली, तो हमारे पास जो है एक लार्जर सब यूनिट होता है, एक स्मॉलर सब यूनिट होता है ribosomes का। हमारे पास जो है इन दोनों की अटैचमेंट होती है मैसेंजर आरएनए पे, और वो होती है through magnesium ion. Magnesium ion जो है वो अटैचमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं of larger and smaller sub units of ribosomes. सबसे पहले हमारे पास स्मॉलर जो है वो हमारे पास अटैच होता है। अब यूकैरियोटिक ribosomes की बात की जाए तो लार्जर जो सब यूनिट है वो सिक्सटी एस का है और जो स्मॉलर सब यूनिट है वो फोर्टी एस का है। ये हमारे पास एस क्या है, सब यूनिट है, इसे स्वेडबर्ग यूनिट कहा जाता है, वो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन में यूज़ होता है। पहले हम इस एस जो है हमारे पास जो सब यूनिट है इस चीज़ का, इसको स्टडी कर लेते हैं, जिसे हम स्वेडबर्ग भी कहते हैं। मैं यहाँ लिख देती हूँ स्वेडबर्ग इसको कहा जाता है, और ये सब यूनिट इस्तेमाल होता है for ultra centrifugation. For example हम सेडिमेंटेशन की बात कर लेते हैं पहले कि हमारे पास फॉर एग्जांपल एक कप है, उसके अंदर हमने जो है वो पानी भी डाला और साथ ही साथ टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है वो हमने सॉइल पार्टिकल्स भी डाले। एक सॉल्ट थोड़े से बड़े साइज़ की थी सॉइल और दूसरे हमारे पास कुछ टाइनी पार्टिकल्स जो हैं उनकी फॉर्म में प्रेजेंट थी। तो हमने जब उनको आपस में जो है वो मिक्स किया, एक कप ऑफ ग्लास जो है हमारे पास जो है वाटर जो है उसमें फिल्ड है, तो हमने जब उसको आपस में मिक्स किया तो फिर थोड़ी देर बाद जो है वो स्वर्ल होना शुरू हो जाएंगी एट the bottom और वहाँ पर एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएंगी। हमारे पास जो लार्ज जो है पार्टिकल्स वो हमारे बॉटम पे पहले पहुँचेंगे as compare to that of small particles. और rate of sedimentation per unit time हम डिस्कस कर रहे हैं, और स्वेडबर्ग यूनिट हमारे पास सेडिमेंटेशन का रेट है।
कि कौन सा पार्टिकल जो है वो सेडिमेंट हो रहा है, मींस कि लेयर बना रहा है, पहले बॉटम पे कौन सेटल हो रहा है। तो लार्ज सब यूनिट हमारे पास पहले जो है वो सेटल डाउन हो रहा है, स्मॉल जो हमारे पास पार्टिकल्स हैं वो लेट्स जो हैं वो सेटल हो रहे हैं नीचे, जिसकी वजह से हमारे पास rate of sedimentation large particle का ज़्यादा होगा और हमारे पास स्मॉल पार्टिकल का रेट ऑफ सेडिमेंटेशन कम होगा क्योंकि वो सेटल डाउन स्लो हो रहा है। इसी वजह से हमारे पास जो है लार्जर पार्टिकल्स जो हैं वो सेडिमेंट्स कर रहे हैं एट सिक्सटी एस और जो हमारे पास स्मॉल पार्टिकल्स हैं वो सेडिमेंट हो रहे हैं एट सेवन, फोर्टी एस। और जब ये आपस में मिलते हैं तो इनका जो है वो, अ, ये बना लेते हैं एटी एस पार्टिकल। इनका चेंज हो जाता है सेडिमेंटेशन का रेट क्योंकि ये मिक्सअप हो रहे हैं, इस वजह से ये एटी एस का आपस में पार्टिकल बना लेते हैं जब आपस में अटैच हो जाते हैं। तीसरी बात ये कि सबसे पहले हमारे पास स्मॉलर सब यूनिट अटैच होता है मैसेंजर आरएनए पर, उसके बाद हमारे पास राइबो, लार्जर सब यूनिट जो है वो राइबोसोम का अटैच होता है। उसके बाद जो है, अ, इसी तरह ग्रुप ऑफ ribosomes जब अटैच होते हैं, एक ही मैसेंजर आरएनए पे इतने ज़्यादा ग्रुप अटैच हो जाते हैं, हमने तो सिर्फ एक पोर्शन लिया है, तो उस हम उसे पॉलीसोम कहते हैं। यहाँ पर मैंने लास्ट पॉइंट लिखा है, इसे पॉलीसोम कहा जाता है। और पॉली का मतलब होता है मैनी और सोम मीन्स बॉडी, मीन्स बहुत सी बॉडीज जो हैं वो मैसेंजर आरएनए पर अटैच हो गई हैं और इस फिनोमिना को हम पॉलीसोम कहते हैं। और उसके साथ साथ जैसे ही जैसे, अ, अटैच होती जाएंगी वो रीड करती जाएंगी मैसेंजर आरएनए पे प्रेजेंट इंफॉर्मेशन, जेनेटिक इंफॉर्मेशन, और उसी के साथ साथ प्रोटीन की सिंथेसिस होती जाएगी। और ये ग्रोइंग पॉलीपेप्टाइड चेन है जो कि यहाँ से स्टार्ट हुई इसकी इनिशिएशन और आगे जाके ये कंप्लीट जो है पॉलीपेप्टाइड मींस प्रोटीन बन गई और आगे जाके ये एक ग्लोबुलर स्ट्रक्चर बना लेंगी जो कि एक प्रोटीन स्ट्रक्चर होगा, वो एंजाइम भी हो सकता है, वो हमारे पास हार्मोन भी हो सकता है। तो प्रोटीन्स हमारे पास जो है वो सिंथेसाइज हो जाएंगी और इसी तरह ये जो है बात हमारी प्रूव होगी, the factory of protein synthesis is ribosome. तो ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप आपको आज के लेक्चर की समझ आई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछें। मैं फिर बताती चलूँ कि आप मेरे channel daily dose of education को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके और वीडियोस को सेलेक्ट करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।